जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से। और आज का टॉपिक है प्राचीन भारत का इतिहास, जिसमें मैं 30 से 32 प्रश्न आपको कराऊंगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है ये, सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे वो टीचर वैकेंसी हो या फिर JSSC की, जेपीएससी की, upsc की, कोई भी तरह की वैकेंसी हो, सब में ये पूछा जाता है। इसलिए प्राचीन भारत का इतिहास जरूर देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग वीडियो को। चलिए वीडियो स्टार्ट होने वाला है। ये आ गया क्वेश्चन। ये सबसे पहला जो सवाल है, सवाल है पुरालेख विद्या का अभिप्राय क्या है। पुरालेख विद्या का अभिप्राय आपको बताना है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? इसमें आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, शिला, शिलालेख लेखों का अध्ययन। शिलालेखों का अध्ययन, याद रखिएगा, शिलालेखों का अध्ययन। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है? मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम इंडिका है। क्या है? इंडिका, याद रखिएगा। कल्हण की पुस्तक का नाम क्या है? कल्हण की पुस्तक का नाम राजतरंगिणी है। क्या है? राजतरंगिणी। आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा? तो आदि मानव ने सबसे पहले आग जलाना सीखा। क्या सीखा? आग जलाना, याद रखिएगा। उसके बाद क्या है? हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? तो हड़प्पा की सभ्यता जो थी वो कांस्य युग की थी। किसकी थी? कांस्य युग की। मैं ऑप्शन नहीं बता रहा हूँ, ऑप्शन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और इस पर आप केवल मैं आंसर बता रहा हूँ। निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? एकदम इजी है, आप में अगर दया है तो याद रखिएगा दयाराम साहनी। चलिए अगला सवाल है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है वो है चित्राक्षर। क्या है? चित्राक्षर, याद रखिएगा। यानी चित्र बना बना के उसमें वे लोग शो करते थे। सिंधी में मोहनजोदड़ो का क्या अर्थ है? तो देखिए सिंधी में मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या है? तो एकदम आसान है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार, मृतकों का टीला। निम्न वेदों में से सबसे पुरातन वेद कौन सा है? ये सब कोई जानते हैं कि जो वेद है सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, याद रखिएगा। इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? एकदम इजी क्वेश्चन है, तो इसमें हो जाएगा आपको ऑप्शन चार, तंबाकू का। चलिए आर्य लोग भारत में कहाँ से आए थे? तो एकदम आसान है, आर्य लोग भारत में मध्य एशिया से आए थे। चलिए भारतीय संगीत का उद्गम किसमें खोजा जा सकता है? तो इसमें एकदम इजी है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, सामवेद की संहिता में।
चलिए, उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या था? उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम क्या था? तो एकदम इजी आंसर है, उत्तरी बिहार का प्राचीन नाम वज्जी था। क्या था? वज्जी। बुद्ध और महावीर निम्नलिखित में से किस महाजनपद से आते थे? तो एकदम आसान है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक, मगध महाजनपद से। चलिए, नंद राजवंश का आखिरी शासक कौन था जिसे चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था? एकदम आसान है, कौन था? तो ऑप्शन टू धननंद था, धननंद। जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन चार, ऋषभ। चलिए, ईस्वी पूर्व तीसरी सदी के आसपास पहली जैन परिषद कहाँ आयोजित हुई? तो इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, पाटलिपुत्र। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? तो देखिए, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ जो है इसका संबंध है आपका ऑप्शन चार से, बौद्ध धर्म। निम्नलिखित में से कौन सा शहर में महात्मा बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर एकदम इजी है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, गया। ऑप्शन तीन गया याद रखिएगा। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? एकदम आसान है, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो हुआ था वो हुआ था कुशीनगर में। सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन किसने दिया था? एकदम आसान है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, महात्मा बुद्ध ने। चलिए अगला सवाल, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? एकदम आसान है, प्राचीनतम राजवंश जो है वो है ऑप्शन एक, मौर्य राजवंश। चलिए, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में दरबार में भेजा गया यूनानी कौन था? तो इसका नाम क्या आ जाएगा? इसका नाम आ जाएगा ऑप्शन थ्री, मेगस्थनीज, याद रखिएगा। शिलालेखों में से किस राजा को शिलालेखों में से किस राजा को देवानम पिया या पियदस्सी कहा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा अशोक को। चलिए, किसने अंतिम मौर्य राजा बृहद्रथ की हत्या की और शुंग राजवंश की स्थापना की? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, पुष्यमित्र। चलिए, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, अंठावन ईसा पूर्व।
प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? एकदम आसान है, थोड़ा सा इसको क्वेश्चन ढका गया, अरे बाबू। हाँ, प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन एक उरेर यूर, याद रखिएगा। चलिए इधर आ जाइए। गुप्त युग का प्रवर्तक कौन था? तो गुप्त युग का जो प्रवर्तक था वो था आपका ऑप्शन टू श्री गुप्त, याद रखिएगा। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। एकदम आसान है। कवि कालिदास किसके राजकवि थे? तो कवि कालिदास जो थे वो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राजकवि थे। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? एकदम इजी आंसर है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन तीन पुलकेशियन, याद रखिएगा पुलकेशियन द्वितीय। चलिए अगला सवाल है, खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर किसने बनवाया? तो एकदम इजी आंसर है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन चार चंदेल ने। तो आज का ये बत्तीस प्रश्न आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए, आप लोगों के कमेंट से ही हम लोगों का हौसला बढ़ता है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।